नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार पुनः इस क्लास के अंदर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। विद्यार्थियों, आज मैं आपके सामने कोविड नाइन्टीन की वजह से जो अपना आरबीएसई कक्षा आठवीं का साथियों जो गणित का पाठ्यक्रम है, इसको 50% कम कर दिया गया है। तो संशोधित पाठ्यक्रम क्या है उसके बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने जा रहा हूं। तो आपने अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथियों घंटे के निशान को अवश्य दबा दें ताकि आपके सामने ऐसे ही कोई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। आपका साथियों परीक्षा का स्कीम वही रहेगा, ढाई घंटे का आपका पेपर होगा, आपको 80 नंबर का पेपर देना होगा, 20 नंबर आपके सत्रांक रहेंगे, कुल आपकी 100 नंबर की परीक्षा रहने वाली है। अब देखिए साथियों, आपके सामने ये जो परीक्षा की जो स्कीम है उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। अब एक एक अध्याय की बात करते हैं तो आपके सामने अध्याय नंबर एक देखिए साथियों, परिमेय संख्या, जिनकी पहले अध्याय की बात करें तो परिमेय संख्या में देखिए अपना कौन सा टॉपिक हटाया गया है। परिमेय संख्या में पहला जो 1.1 टॉपिक है भूमिका, इसको साथियों बिल्कुल वैसा रखा है, यानी कि भूमिका जो पहला इनकी खाली एक परिमेय संख्या की जानकारी उसको सेम टू सेम रखा है। परिमेय संख्या के गुणधर्म वाला जो टॉपिक है साथियों ये भी आपके सिलेबस में है। और परिमेय संख्या को रेखा पर निरूपण करना, इस टॉपिक को भी विद्यार्थियों सिलेबस में रखा गया है। लेकिन अपना जो लास्ट टॉपिक था कि दो परिमेय संख्याओं के बीच में एक या तीन या पाँच या सात जो भी परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी थी उस टॉपिक को हटा दिया गया है। यानी कि दो परिमेय संख्याओं के मध्य पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात करो, सात परिमेय संख्याएं ज्ञात करो, ऐसे जो प्रश्न आते थे इसको हटा दिया गया है। कुल मिलाकर के आपका जो पॉइंट नंबर चार है, यानी कि साथियों एक पॉइंट चार नंबर है, इसको आप एक तरह से हटा सकते हैं, कैंसिल आउट कर सकते हैं। और ये आपका अंक बार रहेगा पाँच नंबर का। और प्रस्तावित इसकी क्लास, इनके पांच क्लास में टॉपिक समाप्त हो सकता है। आगे देखिए सेकंड अध्याय की बात करें तो सेकंड अध्याय है साथियों आपका एक चर वाले रेखिक समीकरण। एक चर वाले एक चर वाले रेखिक समीकरण में देखिए क्या क्या चीज हटाई गई है। तो इसमें भी सामान्य इंट्रोडक्शन पड़ा है, हटाया नहीं है। इनके यहाँ पर देखो कुछ भी नहीं लिखा हुआ है।
फिर लिखा हुआ है कि समीकरणों को हल करना जिनके एक पक्ष में रेखिक व्यंजक हो तथा दूसरे पक्ष में केवल संख्या हो, ये भी आपका टॉपिक एज इट इज है, हटाया नहीं है। कुछ अनुप्रयोग थे साथियों, इनको हटा दिया गया है। समीकरण हल करना जब दोनों पक्ष में चर उपस्थित हो, इनके दोनों तरफ एक्स वाई एक्स वाई होते थे, उसको हटा दिया गया है। कुछ उदाहरण थे उसको भी हटा दिया गया है। समीकरण को सरल रूप में बदलना हटाया नहीं है, इनकी सिलेबस में रहेगा, और रेखिक रूप को बदलना भी सिलेबस में है। यानी कि अध्याय नंबर दो से तीन टॉपिक हटाए हैं, जो कि दो पॉइंट तीन, दो पॉइंट चार और दो पॉइंट पाँच था, इसको हटा दिया गया है। ये आपका दस नंबर का रहेगा अध्याय नंबर दो। अगला देखिए अध्याय नंबर तीन की बात करें तो अध्याय नंबर तीन था चतुर्भुजों को समझना। इसमें देखिए आपका अध्याय नंबर तीन एज इट इज पड़ा है साथियों, एक भी पॉइंट हटाया नहीं है। यहाँ पर पूरा कॉलम खाली पड़ा है, मतलब कि आपका अध्याय नंबर तीन पूरा का पूरा है, जो कि दस बार अंक नंबर है, इनकी दस नंबर का है, जिसमें भूमिका है, बहुभुज है, एक बहुभुज के बाह्य कोणों के माप है, चतुर्भुज के प्रकार है और कुछ विशिष्ट समान चतुर्भुज है, ये पूरे के पूरे पड़े हैं। यानी कि आपका तीसरा अध्याय बिल्कुल जैसा है वैसा का वैसा रहेगा। अगली बात करते हैं अध्याय नंबर चार की। तो अध्याय नंबर चार आपका साथियों पूरी तरह से हटा दिया गया है। चौथा अध्याय आपका पूरी तरह से हटा दिया गया है। आपको नोट कर देना है कि जो आपका किताब का अध्याय नंबर चार है वो अब की बार नहीं आएगा, ठीक है, अब की बार नहीं, यानी कि ये आपको नहीं पढ़ना है इस साल। आगे देखिए अंक बार, यानी कि सॉरी अध्याय नंबर पाँच। तो साथियों अध्याय नंबर पाँच भी आपका पूरा का पूरा हटा दिया गया है। देख लीजिए आप सारे के सारे टॉपिक हटा दिए, अंक बार कुछ भी नहीं है, मतलब पांचवा अध्याय भी आपका पूरा कट कर दिया गया है। आगे देखिए अध्याय नंबर छः। अध्याय नंबर छः में साथियों आपका है वर्ग एवं वर्गमूल। तो इसमें आपका सामान्य परिचय पड़ा है, हटाया नहीं है। वर्ग वर्ग संख्याओं के गुणधर्म हटाए नहीं है, लेकिन कुछ रोचक प्रतिरूप थे, उनकी अलग फॉर्मेट था, उसको हटा दिया गया है। वर्ग ज्ञात करना नहीं हटाया है, वर्गमूल ज्ञात करना नहीं हटाया है, लेकिन दशमलव संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करना था, उसको हटा दिया गया है। यानी कि एक पॉइंट हटा दिया है, दशमलव का वर्गमूल ये हटा दिया गया है। आठ नंबर का साथियों अध्याय नंबर छह आपका आठ नंबर का है। आगे देखिए अध्याय नंबर सात।
तो अध्याय नंबर सात में आपके घन और घनमूल है, इसमें से किसी भी संख्या का घनमूल ज्ञात करना था वो हटा दिया गया है, यानी कि घनमूल ज्ञात करना हटा दिया, बाकी घन और घनमूल पड़े हैं और ये साथियों आपके छह नंबर के हैं। लगभग पोर्शन इसमें पड़ा है, एक पॉइंट हटाए। अध्याय नंबर आठ देखिए, तो अध्याय नंबर आठ साथियों आपका एज टीज है, इसमें कोई भी चीज नहीं हटाई गई है। अनुपात समानुपात के प्रतिशत स्मरण वृद्धि, प्रतिशत स्मरण बट्टा, खरीद बिक्री मूल्य, बिक्री दर, माल सेवा, चक्रवृद्धि ब्याज, इनकी जो पॉइंट है सारे के सारे, कोई भी चीज हटाई नहीं है। तो अध्याय नंबर आठ पहले था वैसा का वैसा है, दस नंबर का पढ़ना पूरा पूरा है। अगला देखिए अध्याय नंबर आठ, आगे और कुछ है तो भी देखो एक भी चीज अध्याय आठ में कुछ नहीं हटाया है। अध्याय नंबर नौ देखिए साथियों, अध्याय नंबर नौ के अंदर आपके लास्ट के तीन पॉइंट हटा दिए गए हैं। कौन कौन से हटा दिए गए हैं? तो सर्वसमिका क्या है ये हटा दिया गया, मानक सर्वसमिका क्या है ये हटा दिया गया, और सर्वसमिकाओं के उपयोग क्या है ये हटा दिए गए हैं। अध्याय नंबर नौ के अंदर तीन पॉइंट हटाए हैं सर्वसमिकाओं वाले। आगे देखिए अध्याय नंबर दस, दस नंबर साथियों आपका अध्याय पूरा का पूरा हटा दिया गया है, यानी कि दस नंबर अध्याय अब आपको नहीं पढ़ना है, जिसमें आपने टू डी थ्री डी आकृति के फलक किनारे, घनफल के घन, घन के किनारे, घन के फलक, घन के पृष्ठ, वो जो चीज थी आपकी वो सारी की सारी हटा दी गई है। आगे देखिए अध्याय नंबर ग्यारह आपका पूर्ण रूप से अध्याय नंबर ग्यारह, दस हटा दिया गया है। ग्यारह देखिए, ग्यारह में आपके साथियों एक भी पॉइंट नहीं हटाया है, यानी कि अध्याय नंबर ग्यारह आपका जैसा था वैसा का वैसा है, सेम टू सेम पूरा का पूरा आपको पूरा पढ़ना है जो आपकी किताब में है। अध्याय नंबर बारह, तो अध्याय नंबर बारह साथ में देखिए आपका पूरा का पूरा हटा दिया गया, लिखा हुआ है आगे अध्याय नंबर बारह हटाया गया, और यहाँ पर भी देख लीजिए सारे के सारे पॉइंट हटा दिए गए, अंक बार कुछ नहीं है, मतलब अध्याय बारह आपको नहीं पढ़ना है। अध्याय नंबर तेरह देखिए, तो अध्याय नंबर तेरह में साथियों एक भी पॉइंट नहीं हटाया है, सारे के सारे पढ़े हैं, प्रस्तावना भी पढ़ी है, सीधा अनुपात, प्रतिलोम अनुपात सब पढ़े हैं। अध्याय नंबर चौदह देखिए, अध्याय नंबर चौदह में आपका दो पॉइंट देखिए साथियों, प्रस्तावना और गुणनखंड क्या है ये पढ़ा है, बीजीय व्यंजकों का विभाजन हटा दिया गया है, बहुपद का विभाजन भी हटा दिया गया है, यानी कि दो पॉइंट हटा दिए गए हैं और दो पॉइंट पड़े हैं। आगे देखिए जो लास्ट पॉइंट था कि त्रुटि ज्ञात करने वाला था वो भी हटा दिया गया, यानी कि अध्याय चौदह में सिर्फ अब गुणनखंड क्या है इतना सा पढ़ना है। अध्याय नंबर पंद्रह आलेखों का परिचय, इसमें साथियों पंद्रह के अंदर आपका कोई भी चेंजेस नहीं है, सेम टू सेम पंद्रह पूरा पढ़ना है, जैसा था वैसा का वैसा पढ़ा है। आगे देखिए अध्याय नंबर सोलह, तो अध्याय नंबर सोलह आपका साथियों पूरा का पूरा हटा दिया गया है, लिखा हुआ है हटाया गया, हटाया गया, हटाया गया, हटाया गया, अंक बार कुछ नहीं है, मतलब सोलहवां अध्याय संख्याओं के साथ खेलना समाप्त कर दिया गया, पूरा हटा दिया गया है।
नेक्स्ट आपके सामने साथियों देखिए तो आपके जो 16 अध्याय थे मैंने सारे के सारे आपके सामने डिस्कस कर दिए। तो आपका गणित का सिलेबस 50% कम करने के बाद में अब आपके सामने जो शेष टॉपिक रहे हैं इसमें से आपका इस साल का पेपर होगा और इस साल का पेपर 100% होगा, क्योंकि साथियों अभी एक न्यूज़ आई थी जिसमें स्पेशल लिखा हुआ था कि किसी भी अभ्यर्थी को, किसी भी परीक्षार्थी को कक्षा एक से लेकर के 12 तक किसी भी प्रकार से प्रमोट नहीं किया जाएगा, उनका एग्जाम लिया जाएगा। ठीक है साथियों, तो आप इस सेशन को अधिक से अधिक अपने मित्रों तक शेयर करें और सबको बताएं कि क्या-क्या टॉपिक रहे हैं और क्या-क्या टॉपिक हटा दिए गए हैं। इसी उम्मीद के साथ जय हिंद, जय भारत।